ओम स्यांति हम सभी को अपनी भिन भिन परिस्थितियों के समय अचल अडोल इस्थिती को धारन करना है ये हमारा एक सुन्दर लक्स है इसके लिए हमें चाहिए ज्ञान का बल और योग का बल आत्मा जितनी सक्ति साली बनेगी योग बल से हम परिस्थितियों को समस्याओं को सहज भाव से लेंगे हमें बहुत अच्छा अपने में confidence रहेगा कि ये बाते आई हैं चली जाएंगी हम उने seriously लेंगे ही नहीं और ये परिस्थितियां ऐसा अनुभव कराएंगी कि इनसे हमारा विवेक और जागरित होता है रिफाइन होता है हमारे अनुभव बढ़ते हैं इसलिए जीवन में ऐसा ना हो कि समस्याओं और परिस्थिति जैसे हमको बेहोस कर दें हम पे दबाव बना लें हमारी खुसी को छीन ले जाएं हमारे इस्वरिये नसे को लोप कर दें और इसके लिए चाहिए ज्यान चिंतन इसलिए जो आत्माय रोज मुल्ली का रस लेती हैं और मुल्ली के सुंदर सुंदर पॉइंट्स को अपने जीवन में लाने की प्रैक्टिस करती हैं उनका चिंतन करती हैं वो अचल डोल हो जाती हैं ज्यान चिंतन से ज्यान एक शक्ति के रूप में हमारी विवेक में समा जाता है अगर ज्यान का चिंतन नहीं होता, तो ज्यान विश्मरिथ होता रहता है, ज्यान को हम जीवन में एपलाई भी नहीं कर पाते हैं, लेकिन जितना जितना हमारा ज्यान का चिंतन चलता है, मुल्लियों से हम सुन्दर बाते नोट करके अपनी प्रैक्टिस में लाते हैं, उतनी उतनी हमारी जीवन की आत्रा सरल हो जाती है, हमें ज्ञान का बल प्राप्त होने लगता है, और ज्ञान के इस सब्जेक्ट में हमें बहुत मार्स मिलने लगते हैं, तो हम सारा दिन बहुत अच्छी इस गुड फिलिंग में रहेंगे, हम समस्याओं से अधिक शक्तिशाली हैं, हमारे साथ तो स्वयम भगवान है, समस्याओं तो आई गई हैं, आज हैं, कल नहीं होंगी, और जो व्यक्ति भी संसार में आज तक महान बने हैं, उन्हें अनेक बाधाओं को तो पार करना ही पड़ता है, देखिए, जब कोई व्यक्ति एक नए मार्ग पर कदम रखता है, उसे सहन करना पड़ता है, सुनना पड़ता है, वैसे भी ये कल्यू कांत है, असत्यता का यूग है, काटो का जंगल है, यहां सत्य को जाद ही सहन करना पड़ता है, सत्त को जाद ही सुनना पड़ता है प्रंतु सत्त में शक्ती होती है सुनने की भी सहन करने की भी इसलिए अपने सत्त पर सदा अचल अडोल रहना है दूसरों की ऐसी बाते सुन कर अपने सत्य स्वरूप को भूल नहीं जाना है अपने में विश्वास को कम नहीं कर देना है बहुत आत्माओं के साथ ये हो जाता है कि दूसरों की बाते सुनकर माया से कहीं थोड़ी बहुत हार खाकर मनुस अपनी शक्ति को भूल जाता है निरासा के अंदकार में चला जाता है परणतु हमें माया को भी जीतना है, क्योंकि माया को जीत प्राप्त करानेवाला सर्व शक्तिवान भी हमारे साथ है, सोच लें, वो हमें आया ही है विज़य बनाने, केवल हमारे अंदर यदि विज़य होने का संकल्प होगा, तो विजय हमारी ही होगी, जब भगवान स्वयम इस धरापर आत्माओं को पावन बनाने आया हो, तो बस केवल इतनी सी बात है, कि स्वयम में पावन बनने की इच्छा हो, उसके हम पॉइंट्स ढूण लें, मार्ग ढूण लें, तो हमारी विजय भी होगी, हम पावन भी बनेंगे, और हमारा सेल्फ भी बहुत अधिक बढ़ता जाएगा, तो अचल अडोल होकर, हम अभ्यास करेंगे, अपने पांचों स्वरूपों का, हम देव स्वरूप में थे, उसे अपने सामने लाकर, अपने को ये गुड फिलिंग देंगे, मैं ये थी, मैं ये था, ये है मेरा असली स्वरूप, पूजा हो रही है, उस स्वरूप को सामने लाएंगे, और आज मैं आपको याद दिलाओं, हम अपने विश्नु स्वरूप को सामने लाएंगे, विश्नु जी शेष सय्या पर विराजमान है, सांपोने सय्या बना दी है, छत्र चाया बना दी है, अचल अडोल इस्थिती है सागर में तूफान हैं लेहरे हैं लेकिन विश्णु जी मगन अचल अडोल इस्थित हैं अपनी से सया पर तो ये हम सब की यादगार है इसको आज सामने रखते हुए अपने पुझे स्वरूप को याद करेंगे अपने फरिष्टे स्वरूप को ब्रह्मन स्वरूप को पांचों स्वरूपों को एक बार घंटे में अवस्याद करेंगे सबेरे स्याम पांच पांच बार याद करेंगे ओम स्यान्ति